सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम discuss करने वाले हैं नागफनी पौधे के बारे में। Botany second year minor minor paper का जो है टॉपिक है ये, ठीक है, यूनिट सेकंड से। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों, और इस नोट्स को आप ज़रूर बनाना क्योंकि टू मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। किस टाइप से पूछा जाएगा, नागफनी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। नागफनी जो होता है आप पर इसको संक्षिप्त टिप्पणी लिखने मतलब चित्र, पहले इसका चित्र ड्रॉ करना है, फिर आपको इस पर जो है कमेंट लिखना है, ठीक है। तो आपको कैसे लिखना है तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ डिटेल में। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आप इसका डायग्राम देख सकते हैं, आपको पता होगा, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इस पर जो है डायग्राम आप देखकर ही समझ सकते हैं कि इस पर बहुत सारे जो है कांटे होते हैं, और ये जो पौधा है कम जल जहाँ होता है वहाँ ये पौधा जो है पाया जाता है, ठीक है। मतलब जल की जहाँ कमी होती है और मिट्टी ज़्यादा होती है वहाँ ये पौधा जो है पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट आप देखकर ही समझ गए होंगे, ठीक है। यह मरुद्भिद पौधा है जो जल की अत्यधिक अत्यधिक कमी वाले क्षेत्रों में उगते हैं। जहाँ पर अत्यधिक जो है जल की कमी होती है वहीं क्षेत्रों में ये उगते हैं। आपने देखा होगा शायद, ठीक है। ये जो है बालकनी में भी आप इसे देख सकते हो या आ, अपने जो है खेतों में, ठीक है। और जहाँ पर जल की कमी होती है वहाँ भी ये पौधा आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट हमारा क्लियर होता है दोस्तों। सेकंड पॉइंट है हमारा दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो मरुद्भिद पौधों में जल संग्रह करने की क्षमता होती है, मतलब इनमें जल संग्रह मतलब ये जल को संग्रहित करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों हमारा पॉइंट थर्ड, इनकी जड़ें लंबी होती हैं, इन पर मूल रोम पाए जाते हैं। क्या होती हैं, इनकी जड़ें लंबी होती है, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इन पे कहीं कहीं फ्लावर्स भी हैं, ठीक है, फ्लावर्स इसमें कहीं कहीं फूल भी हैं, ठीक है। इसका रंग हरा होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, आप इन्हें पॉइंट में ही लिखना, क्वेश्चन आपका जो क्वेश्चन का आंसर जो है बड़ा लगेगा और आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, इसमें पूरे टू के टू मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका तना पत्ती के समान चपटा हरा व मंसाल संरचना में रूपांतरित होता है, ठीक है। इसमें इसी की संरचना में जो है रूपांतरित हो जाता है। कैसा होता है इसका, चप कहीं चपटा होता है, कहीं इस, मतलब इसकी पत्ती चपटा हरा, ठीक है, मंसाल होता है, मतलब ये गोल टाइप का, ठीक है, गोलाकार भी होता है। आप इस टाइप से भी लिख सकते हो कि कैसा होता है, गोलाकार होता है पत्ती, ठीक है, पत्ती की संरचना गोलाकार होती है। इस टाइप से भी आप लिख सकते हो। बहुत ही इजी टॉपिक है दोस्तों, आप अच्छी से जो है इसे लिख सकते हो। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा यहाँ पर पॉइंट फाइव है हमारा दोस्तों, इस संरचना को phylloclade कहते हैं। क्या कहते हैं इस संरचना को, phylloclade कहते हैं। किस संरचना को कहते हैं, जैसे कि यहाँ पर इसकी संरचना क्या हो गई, जैसे कि चपटा, हरा व मंसाल संरचनाओं में रूपांतरित होता है, तो इसे क्या कहते हैं हम, phylloclade कहते हैं, phylloclade, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट पॉइंट है, यह तना पत्ती के समान प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन बनाता है। ये तो पता ही होगा, यह तना पत्ती के समान प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन बनाता है, ठीक है। लास्ट पॉइंट में आपको लिखना है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसकी पत्तियां कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं। इसे तो देखकर ही हम पता लगा सकते हैं कि मतलब देखकर ही लग रहा है कि इसकी पत्तियां जो है क्या होती हैं, कांटों में रूपांतरित होती हैं। यहाँ पर जगह जगह सब कहीं जो है कांटे हैं और इस पर जो है कहीं कहीं फूल भी होते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा आज का इजी का टॉप इजी सा टॉपिक, ठीक है। इसके कई कई फ़ायदे भी होते हैं, मतलब इसके लाभ होते हैं, जैसे कि नागफनी का पौधा जो है कफ को बाहर निकालता है, हृदय के लिए लाभकारी भी होता है, ये खून को साफ भी करता है, ठीक है, और दर्द जलन में आराम देता है, ठीक है। तो ये खून को बहने से रोकता भी है, ठीक है। ये नागफनी खांसी, पेट के रोगों और जोड़ों की सूजन तथा दर्द में भी लाभ लाभ पहुंचाती है, ठीक है। आंखों के नीचे जो रोग होते हैं उसके जो है उसको भी जो है ठीक करता है ये, ठीक है। तो इसके कई फ़ायदे होते हैं दोस्तों, आप इसके फ़ायदे भी जो है लिख सकते हैं जितने मैंने बताए हैं, ठीक है। उन्हें नोट डाउन कर लेना और आप उसे जो है आंसर को बड़ा कर सकते हैं इस टाइप से, ठीक है। तो आपको पॉइंट में ही लिखना है। तो वीडियो कैसा लगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप किस यूनिवर्सिटी से हैं, आपको किस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए। और हाँ, मैंने मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन बीएससी और बीए वालों के लिए अपलोड कर दिए हैं, आप मेरे चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी नेक्स्ट वीडियो में।